आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel chemistry Avi में। ये डायलॉग मैंने बहुत दिन बाद मारा हुआ है, तो आज से हम लोग नीट एंड आज से नहीं, हम लोग ने दो वीडियो और मैंने बनाया हुआ है। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन का ये सीरीज चल रहा है, ठीक है। तो ये नीट एंड जेई के जो आपके पॉलीमर चैप्टर है उसका हम लोग सीरीज यहाँ पे चला रहे हैं। मैंने इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आप लोग कर सकते हो, और ये चैप्टर में से एक से दो क्वेश्चन आपका जरूर आएगा। तो वो जो एक और दो क्वेश्चन आपके आने वाले हैं वो आप लोग नहीं छोड़ोगे, ये मेरा भरोसा है, अगर मेरे आप लोग ने ये हंड्रेड क्वेश्चन का सीरीज देखा हुआ है। ऐसे ही हम लोग जैसे ये कंप्लीट हो जाएगा तो दूसरे चैप्टर की तरफ बढ़ेंगे। आपका जो मई में एग्जाम है नीट का और जो जेई का आपका अभी एग्जाम आने वाला है, तो उसके लिए एटलीस्ट आप लोग क्या कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं यहाँ से। अगर आपको किसी और टॉपिक पे कुछ चाहिए रहेगा बीच में भी, तो मैं उस पर वीडियो बना के लिए आपके लिए स्पेशली डाल सकता हूँ। लेकिन आप लोग क्या करना है आप लोगों को मेरे लिए कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। अगर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अपने जो भी फ्रेंड लोग हैं जो नीट और जेई का तैयारी कर रहे होंगे, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में अभी पढ़ रहे होंगे, तो उनको भी बता दीजिएगा, उनको भी बोल दीजिएगा सब्सक्राइब करने के लिए, जिससे मैं कंटेंट आपके लिए ला सकूँ, ठीक है। और मेरा Instagram हैंडल को फॉलो कर सकते हैं आप, वहाँ पे जाके मेरे फोटोज अच्छे अच्छे देख सकते हो आप लोग। ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो और मुझे आप लोग Telegram पे भी फॉलो कर सकते हो, ठीक है। चलिए, ये तो हो गई एक जनरल बात है। अब हम लोग चालू करते हैं, लेकिन पहले सब्सक्राइब कर देना अगर आप नए आए हो तो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज हम लोग दस क्वेश्चन करने वाले हैं। जैसे पहले के दो वीडियो में हम लोग ने दस दस क्वेश्चन किया हुआ, यहाँ पे भी हम लोग आज के सीरीज में दस क्वेश्चन करेंगे। तो पहला जो क्वेश्चन है, देखिए एकदम प्यार से पढ़िएगा और आंसर आप लोग भी दीजिएगा। PVC is form by polymerization of. PVC कैसे बनता है आप लोग को पता ही है। पीवीसी का फुल फॉर्म क्या है, पॉलीविनाइल क्लोराइड। तो यहाँ पे ढूंढिए क्लोराइड किधर है, तो क्लोराइड आपको देखिए पहले में मिल रहा है और तीसरे में मिल रहा है, ठीक है। पॉलीविनाइल क्लोराइड, विनाइल ग्रुप क्या होता है, double bonded, carbon carbon double bonded compound के पास, ठीक है। और डायरेक्टली जो सीएल अटैच होगा तो वो इथीन के अंदर होगा कि प्रोपेन के अंदर होगा। तो प्रोपेन वाला तो हम लोग ने एग्जाम्पल किसमें पढ़ा हुआ है, हम लोग का जो पॉलीप्रोपेन वाला ग्रुप बनाते हैं उसके अंदर। लेकिन यहाँ पे हम लोग का जो विनाइल क्लोराइड है, हम लोग ने किससे पढ़ा था, C H two double bond C H और सी एल से, ठीक है। ये क्या हो गया आपका वन क्लोरो इथिलीन, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा इसका आंसर, पहला वाला राइट हो जाएगा। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िएगा, ये तो दोनों ऑप्शन आराम से छट जा रहे हैं, ओके। बाकी आपका बच गया वन एंड फोर, और वन एंड फोर में से आपका कौन सा हो जाएगा, वन जो ऑप्शन हो जाएगा आपका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ट्वेंटी टू क्वेश्चन। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, synthetic, synthetic polymer prepared from कैप्रोलैक्टम, यहाँ पे आप ये भी लिख सकते हैं ई कैप्रोलैक्टम, ठीक है। ई कैप्रोलैक्टम वाला क्या पढ़ा हुआ है, देखिए आपने पॉलीमर के नहीं देखे हुए तो मेरा पॉलीमर का एक पूरा प्लेलिस्ट है, वो जाके आप देख सकते हैं, या फिर मैं अभी पॉलीमर का वापस सीरीज मैंने चालू किया है, वहाँ पे छोटे छोटे पार्ट में मैं वीडियो लेके आ रहा हूँ जिसमें एक एक टॉपिक आपका सिंगल सिंगल टॉपिक को अच्छे से मैं कंप्लीट करके दे रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोग का वहाँ पे कोई भी टाइम पास नहीं होता है, जो है आपको फैक्ट वही बताता हूँ, ज़्यादा कुछ आपका टाइम पास नहीं करते हैं। तो synthetic polymer is prepared from E caprolactam, ठीक है। ई कैप्रोलैक्टम से क्या बनता है, हम लोग ने नाइलॉन 610 तो कभी पढ़ा नहीं है, टेफ्लॉन जो है आपका उसके अंदर तो कुछ ई कैप्रोलैक्टम वाला कुछ ऐसा कंपाउंड का है नहीं, टेरिलीन में भी नहीं है, हम लोग ने पिछले वीडियो में टेरिलीन का देखा हुआ है। तो आपका क्या है, नाइलॉन सिक्स एक ऐसा ही कंपाउंड है जो क्या करता है, मेंबर जो आपका साइक्लिक रिंग रहता है उसको यहाँ से नाइट्रोजन और कार्बन के बीच का बॉन्ड ब्रेक करता है और आपका क्या बन जाता है, नाइलॉन सिक्स बन जाता है, ठीक है। अगर आपको नाइलॉन सिक्स नहीं देखा हुआ है तो आप मेरे वीडियो में जाके देख सकते हो पॉलीमर के, वहां पे मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि नाइलॉन सिक्स कैसे प्रिपेयर हो रहा है। चलिए, तो इसका क्या हो गया, ई कैप्रोलैक्टम कहाँ से आ रहा है, नाइलॉन सिक्स। नेक्स्ट आपका हो गया ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन। तो ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which one of the following is not an example of chain growth polymer. यहाँ पे कौन सा चेन ग्रोथ का नहीं है। चेन ग्रोथ का मतलब क्या होता है कि आपका जो कंपाउंड है वो आगे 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 क्या हो गया, बढ़ते जाएगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा आपका जो कंपाउंड है वो चेन ग्रोथ पॉलीमर नहीं दिखाता है, नेटवर्क पॉलीमर नहीं दिखाता। सीधा बोला जाए तो नेटवर्क पॉलीमर आपका नहीं दिखाता है, एक सिंगल सा यूनिट रहेगा वही आपका क्या करेगा, कंपाउंड में बना हुआ रहेगा, मतलब वही ग्रुप रिपीटेड होंगे। यहाँ पे दो ग्रुप अटैच नहीं होगा, सिंगल ग्रुप ही आपका रिपीट होगा, यहाँ पे नेटवर्क कोई फॉर्म नहीं करेगा। तो नियोप्रीन में ऐसा कुछ नहीं है, बुन्ना एस में दो कंपाउंड स्टायरीन और वन कॉमा थ्री ब्यूटाडाइन यूज कर लेंगे, आ, ये तो है ही नहीं, ठीक है। ये सब का एग्जाम्पल मैं आपको दे दूंगा। देखिए तो आपका क्या हो जाता है पी एम एम ए, इसका क्या आ जाएगा आंसर पी एम एम ए। तो अभी ये दोनों का हम लोग स्ट्रक्चर में पता दिखा देता हूं कि क्या है पी एम एम ए और ग्लिप्टॉल, ये दोनों क्या है। ग्लिप्टॉल याद रख लेना, अभी याद कर लेना क्योंकि आगे वाले क्वेश्चन में आपको ये मिल सकता है, ठीक है। मैंने पहले का ही जो जान आगे का जानकारी अभी मैंने दे दिया, ठीक है। तो जो आपका पी एम एम ए है वो क्या होता है, पॉलीमिथाइल मेट क्या मेथा क्रायोलेट, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका क्रायोलेट कंपाउंड होता है, और यही जो आपका मेंबर रिंग है यही क्या होता रहता है, रिपीटेड होता रहता है, और यहाँ पे कोई आपका नेटवर्क नहीं फॉर्म होता है, क्या नेटवर्क नहीं फॉर्म होता है। और ग्लिप्टल क्या है आपका, ये दो कंपाउंड से बन रहा है, ठीक है। यहाँ पे दो कंपाउंड यूज हो रहा है, मतलब ये कोपॉलीमर हो गया, ये याद रख लेना। क्या हो गया, ये कोपॉलीमर हो गया। ये कोपॉलीमर है क्या, पीएमएमए नहीं नहीं, ये क्या है अपना कंपाउंड पीएमएमए, आपका नॉर्मल है तो ये चेन ग्रोथ के अंदर नहीं जाता है, ये आपका क्या होगा, आपका लीनियर पॉलीमर के अंदर आएगा। किसके अंदर आएगा, लीनियर पॉलीमर। तो P M M A that is polymethyl methacrylate, ठीक है, ये आपका कंपाउंड जो है ये क्या हो गया आपका, जो आपका चेन ग्रोथ पॉलीमर नहीं दिखाता है, ठीक है। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन क्या बोला है, यूरेथ्रीन। यूरेथ्रीन जो कंपाउंड है वो क्या होता है, यूरेथ्रीन जो होता है कंपाउंड, यहाँ पे एक अमोनिया ग्रुप होता है और एक आपका जो कंपाउंड है एसिडिक ग्रुप होता है, उसके एसिडिक ग्रुप का प्रोटॉन निकल के वहां पे क्या आ जाता है, एक अल्काइल ग्रुप अटैच हो जाता है। तो ऐसा जो कोई कंपाउंड है कहाँ पे दिख रहा है आपको, ये वाला जो दिख रहा है, तो यहाँ पे क्या हो गया आपका NH2 है, ये एसिडिक ग्रुप था, उसका जो प्रोटॉन निकल के क्या आ गया यहाँ पे C2H5 group आ गया। तो ये <coughs> यूरेथ्रेन जो है कंपाउंड ये कौन सा शो करेगा, ये फोर्थ वाला शो करेगा, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, फोर्थ आंसर करेक्ट हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाइलॉन की बात की है, नाइलॉन के अंदर क्या होता है, आप लोग ने नाइलॉन वाला कंपाउंड पढ़ा है, वहां पे देखिए एक हम लोग कंपाउंड लेते हैं जिसमें NH2 group होता है और दूसरा कंपाउंड लेते हैं जहां पे क्या होता है, एसिडिक ग्रुप होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कहाँ पे आपको ऐसा कुछ मिल रहा है, ईस्टर तो है नहीं, ठीक है, विनाइल भी नहीं है कंपाउंड, इथिलीन भी नहीं है। क्या अमाइड ग्रुप मैंने बोला यहाँ पे एग्जांपल में NH2 रहता है, अमाइड ग्रुप, यस, क्या बोलते हैं नाइलॉन में अमाइड ग्रुप। देखिए आप एग्जांपल देख सकते हैं यहाँ पे जो नाइलॉन सिक्स सिक्स और नाइलॉन सिक्स है उस सब में क्या है, अमाइड ग्रुप है कि नहीं है, है कि नहीं अमाइड ग्रुप। तो इसके अंदर क्या होता है, एक अमाइड ग्रुप प्रेजेंट होता है। तो इसका आंसर कौन सा हो गया आपका, बी जो आंसर हो गया इसका कौन सा, बी जो आंसर हो गया ये क्या होगा आपका correct, that is polyamide polymer form करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन पे आ गए हम लोग। हम, मैं बहुत फास्ट आपका ले रहा हूँ और बहुत ही सिंपल जो है ये चीजें मैं आपको सिंपली एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, ठीक है। ज्यादा यहाँ पे आप लोगों को कोई टेंशन वाली बात मैं दे नहीं रहा हूँ, एकदम सिंपल सी चीजें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। Which one of the following is copolymer, अभी मेरे को बताना, पीएमएम में तो हम लोग ने पढ़ लिया, कोपॉलीमर नहीं है, ठीक है, ये तो पढ़ लिया। नाइलॉन सिक्स भी देखा, मैंने बोला कि एक साइक्लिक रिंग रहता है उसको बीच में से ब्रेक कर देता, नाइलॉन सिक्स हो गया, ठीक है। तो कोपॉलीमर मतलब दो कंपाउंड को मिक्स करके बनाया हुआ है। और पॉलीइथीन ये भी एक ही कंपाउंड से बनता है, डबल बॉन्ड को ब्रेक कर देते हैं इथीन मॉलिक्यूल में से, मतलब C H two C H two का बॉन्ड को ब्रेक कर देते हैं और डायरेक्ट बन जाता है। कोपॉलीमर मतलब दो अलग अलग कंपाउंड को मिक्स करके कुछ बनाया हुआ। तो आपका जो नाइलॉन सिक्स सिक्स यहाँ पे एक ही कंपाउंड है जो नाइलॉन सिक्स सिक्स, यही आपका क्या बनाता है, कोपॉलीमर बनाता है, ठीक है। कौन सा नाइलॉन, तो आपका ऑप्शन नंबर ए जो हो गया यहाँ पे नाइलॉन सिक्स सिक्स, ये आपका राइट हो गया। नाइलॉन सिक्स सिक्स का स्ट्रक्चर यहाँ पे जो आपका क्या होता है, दो कंपाउंड के कॉम्बिनेशन से बनता है, वाटर मॉलिक्यूल रिमूव होता है यहाँ पे बीच में से देखिए यहाँ से बीच में से क्या होता है आपका वाटर मॉलिक्यूल रिमूव होता है, ये दो अलग अलग कंपाउंड रहते हैं, दोनों क्या होते हैं वाटर को रिमूव करके ज्वाइंट हो जाते हैं, ठीक है। तो नाइलॉन सिक्स सिक्स इसका क्या हो गया, कोपॉलीमर का आंसर हो गया। और पीएमएम में तो हम लोग ने पीछे देखा ही पॉलीइथीन पता है, नाइलॉन सिक्स साइक्लिक मेंबर रिंग से बनता है। ग्लिप्टल वाला भी मैंने आपको बताया था पीछे, याद होगा ग्लिप्टल वाला, ठीक है। तो ग्लिप्टल का कंपाउंड भी हम लोग देखेंगे। तो glyptal polymer is obtain from क्या, ग्लिसरॉल बाय रिएक्टिंग, मतलब एक तो कंपाउंड आपका क्या बोलते हैं ग्लिसरॉल है, लेकिन जो दूसरा है वो क्या होता है, तो हम लोग ग्लिप्टल पे आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं, मैंने आपको ग्लिप्टल जो दिखाया, ग्लिप्टल में देखिए एक तो आपका ग्लाइकॉल है और दूसरा क्या है, थैलिक एसिड। क्या रहता है, थैलिक एसिड। तो आपका देखिए यहाँ पे मिलता है क्या इसका आंसर, देखिए इसके लिए मैंने सब कनेक्टेड वाला लाया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए थैलिक एसिड दिख रहा है क्या कहीं पे, हाँ यस, तो इसका आंसर क्या हो गया, थैलिक एसिड। मैलिक एसिड नहीं, मैलिक एसिड नहीं, आ, मेलोनिक एसिड नहीं, मैलिक एसिड नहीं और एसिडिक एसिड नहीं, क्या हो गया आपका आंसर यहाँ पे, थैलिक एसिड। क्या हो जाएगा, थैलिक एसिड। थैलिक एसिड आपने देखा बेंजीन रिंग के साथ क्या होगा, एसिडिक ग्रुप अटैच रहेगा, कहाँ पे, ऑर्थो पोजीशन पे भी और मेन ग्रुप पे भी। देन बात किया है टेरिलीन, टेरिलीन के कपड़े होते हैं, ठीक है। तो टेरिलीन की बात किया हुआ है तो terylene is a condensation polymer, ठीक है। इसने पहले बता दिया कौन सा पॉलीमर है, कंडेंसेशन पॉलीमर है। और ये इथिलीन ग्लाइकॉल एंड, मतलब इथिलीन ग्लाइकॉल एक रहता है और दूसरा क्या होता है, तो टेरिलीन जो है एक तो इथिलीन ग्लाइकॉल और दूसरा क्या होता है, यहाँ पे देख लीजिए आप, इथिलीन ग्लाइकॉल होता है और दूसरा क्या होता है, टेराथैलिक एसिड। क्या होता है, टेराथैलिक एसिड। तो यहाँ पे कहाँ दिख रहा है आपको टेराथैलिक एसिड, ये देखिए, तो डी ऑप्शन जो हो जाएगा यहाँ पे राइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन। किससे बनता है टेरिलीन, आपका ethylene glycol and terephthalic acid, water molecule remove करो और आपका क्या बन जाएगा, आपका टेरिलीन बन जाएगा। टेरिलीन को और बोला जाता है डेक्रॉन, डेक्रॉन और टेरिलीन एक ही होता है, इससे कपड़े बनते हैं, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, soft drinks and baby feeding bottle, bottle जो होते हैं उन लोग जो बच्चे लोग दूध पीते हैं बॉटल से, are generally made up of, वो किससे बना हुआ है ये पूछ रहा है आपसे, किससे बना हुआ है। तो ये देखिए ये जो मॉलिक्यूल रहता है बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाता है और ये इजीली खराब नहीं होता, उसके मॉलिक्यूल उसके अंदर जाते नहीं है। तो प्लास्टिक के मॉलिक्यूल मतलब जो इथीन रहता है वो तो नहीं रहता, लेकिन इसमें क्या रहता है, पॉलीस्टायरीन। क्या रहता है, पॉलीस्टायरीन, मतलब स्टायरीन कंपाउंड के कॉम्बिनेशन से वो बना हुआ है। अमाइड नहीं होगा, ईस्टर नहीं होगा, पॉली यूरिया नहीं होगा, आपका क्या होगा, पॉलीस्टायरीन कंपाउंड। आंसर याद कर लीजिएगा, सॉफ्ट ड्रिंक बॉटल या फिर बेबी फीडिंग जो बॉटल्स होते हैं वो किससे बने होते हैं, पॉलीस्टायरीन से बने होते हैं। किससे बने होते हैं, पॉलीस्टायरीन, याद कर लीजिएगा।
ये हो गया आपका पॉलीस्टायरीन का फॉर्मूला, ठीक है। ये आपका इस तरीके से कंपाउंड होता है, स्टायरीन ग्रुप यहाँ पे हो गया और पॉलीस्टायरीन कंपाउंड से फॉर्म होता है। क्या होता है? पॉलीस्टायरीन ग्रुप से। आगे देखते हैं, ये तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, लास्ट और बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, इसका आंसर आप लोग पहले दे दीजिए वीडियो रोक के। क्या है ये? चार फ्लोरीन है और दो कार्बन है, डबल बॉन्ड है, तो इससे क्या बनता है? इससे क्या बनता है आप ही बताइए, ठीक है। क्या बनता है इससे? टेफ्लॉन। क्या है ये? टेफ्लॉन टेप जो होते हैं आपके, किससे है ये? टेट्राफ्लोरोइथिलीन। क्या है? टेट्राफ्लोरोइथिलीन। जो टेफ्लॉन के टेप होते हैं उसको क्या बोला जाता है? टेट्राफ्लोरोइथिलीन या फिर टेफ्लॉन, ठीक है। और ये किसका मोनोमर है? ये टेफ्लॉन का मोनोमर है। क्लियर? तो कितना सिंपल सिंपल क्वेश्चंस थे और इसी टाइप से क्वेश्चन आपको पूछेंगे। तो अगर आपने चैप्टर पढ़ा हुआ है तो आप फटाक से आंसर दे सकते हो, अगर नहीं पढ़ा हुआ है तो एक बार क्या कर सकते हैं, मेरा वीडियो देख सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हम लोग हंड्रेड क्वेश्चन करने वाले हैं, आज तक थर्टी क्वेश्चन हो गए हैं, बाकी आपके सेवेंटी क्वेश्चन आगे वाले वीडियो में आपको मिल जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपके दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, अगर अच्छा लग रहा होगा तो मेरे साथ ज्वाइन हो जाइएगा, ठीक है। हम लोग फ्यूचर में भी अच्छा खासा स्टडी करेंगे, फ्री है, कोई पैसा नहीं लिया जा रहा है।